हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल Yahoo Baba पे। आज की CSS hover effects की वीडियो में आप सीखने वाले हैं कि कैसे हम शटर ओवरले कैप्शन का इफेक्ट बना सकते हैं। तो आइए सबसे पहले मैं आपको एक डेमो दिखाता हूँ कि इफेक्ट एक्चुअल में दिखता कैसे है। यहाँ देखिए वेब ब्राउजर के अंदर मैंने अपना एक डेमो पेज ओपन किया जहां पर मैंने शटर ओवरले का इफेक्ट बनाया है। ये देखिए, जैसे मैं इमेज पे होवर कर रहा हूँ तो आप देख सकते हैं कि दो बॉक्स अलग अलग हैं जो ऊपर और नीचे से यहाँ पर आ रहे हैं। जैसे हम शटर बनाते हैं बिल्कुल वैसे ही शटर का इफेक्ट है। और इसके बीच में यहाँ पर जिस भी यूजर के पीछे इमेज आ रही है यहाँ पर उसका नाम शो हो रहा है, उसकी डेजिग्नेशन और उसकी जितने भी सोशल लिंक्स हैं, चाहे फेसबुक है, गूगल प्लस है या ट्विटर है, उसके यहाँ पे लिंक शो हो रहे हैं। तो इसी इफेक्ट को हम इस वीडियो में कवर करने वाले हैं। तो आइए शुरू करते हैं प्रैक्टिकल। यहाँ देखिए वेब एडिटर के अंदर मैंने अपनी एक फाइल बना ली जिसका नाम मैंने रखा है hover effect hyphen seven dot H T M L. यही सेम फाइल मैंने यहाँ पर ब्राउजर में ओपन की हुई है। अब यहाँ पर मैंने एक बेसिक सी HTML बनाई है, आप यहाँ पे देख सकते हैं एक हेडिंग रखी है और इसकी ये बेसिक CSS है। अब इसके बाद मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, सबसे पहले मैं HTML का काम शुरू कर लेता हूँ। तो सबसे पहले मैं एक मेन डिव ले रहा हूँ जिसके अंदर सारी इमेजेस और उसका कंटेंट आने वाला है, तो उसका नाम मैं रख रहा हूँ यहाँ पर बॉक्स। ये देखिए, अब इसके अंदर सबसे पहले मेरे को अपनी इमेज लगानी है, तो उसके लिए मैं IMG tag ले रहा हूँ और मैंने ऑलरेडी एक इमेज डाउनलोड करके रखी हुई है इमेजेस फोल्डर के अंदर। तो उस इमेज का नाम है टैकी डॉट जे पी जी। ये देखिए, ये हमारी आ गई इमेज। ये देखिए, आप यहाँ पे देख भी सकते हैं। अब इसके बाद मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, जैसा कि मैं चाहता हूँ कि मैं इस इमेज पे होवर करूँ तब यहाँ पर एक बॉक्स ओपन हो जाए जिसके अंदर सारा कंटेंट होगा। तो उसके लिए यहाँ पर मैं क्या कर रहा हूँ, एक डिव ले रहा हूँ जिसपे मैं क्लास लगा रहा हूँ बॉक्स कंटेंट, और इसके अंदर मैं एक डिव और ले लूंगा जिसका नाम मैं रख रहा हूँ कंटेंट। मैं इसके अंदर एक डिव और इसलिए बनाया क्योंकि मैं इसको यहाँ पर ट्रांसफॉर्म करने वाला हूँ, मैं अभी आपको करके दिखाऊंगा। और इसी मेन जो डिव है हमारे पास कंटेंट, इसी के अंदर हमारे पास सोशल आइकन्स, यूजर का नेम और उसकी डेजिग्नेशन आने वाली है। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर सोशल आइकन्स के लिए एक यूएल टैग ले लेता हूँ और उस पर क्लास लगा देता हूँ सोशल, और इसके अंदर एक एल आई ले लेता हूँ और उसके अंदर एक एंकर टैग। ये देखिए, इस एंकर टैग पे मैं यहाँ पर आइकन फॉन्ट्स लगाने वाला हूँ Font Awesome के, वो भी मैं आपको लगा के दिखाऊंगा कैसे लगाने हैं। अभी हम इस जगह को छोड़ रहे हैं। अब इसके नीचे मैं यहाँ पर एक हेडिंग ले लेता हूँ, जैसे मैं ले रहा हूँ एस थ्री, जिसके अंदर मैं यूजर का नेम डालने वाला हूँ। देखिए, जैसे मैं उसका नेम ले रहा हूँ जॉन डो, और यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, इस पर एक क्लास भी लगा लेता हूँ जैसे टाइटल, आप कोई भी क्लास ले सकते हैं। और इसके लास्ट में मैं यहाँ पर उसकी डेजिग्नेशन के लिए क्या करता हूँ, एक स्पैन टैग ले लेता हूँ और उस पर क्लास लगा देता हूँ जैसे पोस्ट। ये देखिए, और जैसे यहाँ पर उसकी कोई भी डेजिग्नेशन जो है, जैसे वेब डिजाइनर है, वेब डेवलपर है, वो लिख देता हूँ।
ये देखिए, ये हमारा काफ़ी हद तक का HTML का काम कंप्लीट हो चुका है। सिर्फ यहाँ पर हमने Font Awesome नहीं लगाए हैं, तो वो कैसे लगाने हैं वो भी मैं अभी आपको दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे भी मैंने फाइल को सेव किया, ये देखिए आप हमारी HTML यहाँ पे शो हो रही है। अब मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, यहाँ पर गूगल डॉट ओपन कर लेता हूँ, गूगल डॉट कॉम, और यहाँ पर सर्च करूँगा Font Awesome. Font Awesome जो है वो एक आइकन फॉन्ट्स है जिस पे मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बना के रखी हुई है। अगर आपने नहीं देखी है तो मैं ऊपर आई बटन पे उसका एक लिंक दे दूंगा। तो यहाँ पर बेसिकली मेरे को क्या लगाना है, उसका एक CDN पाथ लेना है। मैं इसे डाउनलोड भी कर सकता हूँ, ये सब मैंने ऑलरेडी उस वीडियो में बताया हुआ है। तो अभी के लिए मैं यहाँ पर इसका CDN पाथ चाहता हूँ, तो यहाँ पर मैं गूगल पे जाके लिख देता हूँ CDN। ये देखिए, तो यहाँ पर जो सबसे फर्स्ट वेबसाइट आ रही है bootstrap C D N dot com, मैं इसी को ओपन कर लेता हूँ। और यहाँ पे नीचे स्क्रॉल करके आप देख सकते हैं यहाँ पर एक वर्जन आ रहा है 4.7, ये ओल्ड वर्जन है। मैं इसी की यहाँ पर इमेजेस यूज़ करने वाला हूँ, मतलब कि इसके आइकन्स। तो उसके लिए मैं इसको ओपन करता हूँ। यहाँ पर जो इसका HTML का टैग है मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ और ये कॉपी हो चुका है। अब इसी को मैं अपने इस वाली इमेज के ऊपर यहाँ पर दिखाने वाला हूँ, मतलब कि U L L I tag में। तो देखिए मैं यहाँ पर आया और यहाँ पर सबसे पहले मैं ऊपर जाता हूँ स्टाइल टैग में, जहाँ पर ये मेरी CSS आ रही है, इससे ऊपर यहाँ पर मैं इसे इंक्लूड कर लूँगा। जो भी मैंने यहाँ पर लिंक टैग कॉपी किया है, ये देखिए कॉपी हो चुका है, मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखिए यहाँ पर इसका टोटल पाथ भी आ रहा है, CDN पाथ है, जो इसकी CSS का पाथ है मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए Font Awesome की CSS की फाइल का पाथ यहाँ पे हमने यहाँ पर इसे कॉपी कर दिया है। तो जस्ट अब हमारे को इसकी सिर्फ क्लासेस यूज़ करनी है। तो क्लासेस के लिए मैं यहाँ पर क्या करता हूँ, यहाँ पर मैं सबसे पहले जो एंकर टैग है हमारे पास, इसके अंदर यहाँ पर आई टैग ले लेता हूँ, जिसके अंदर मैं मेन आइकन लगाऊंगा। और यहाँ पे मैं क्लास लूँगा Font Awesome की, जिसका नाम है फा। मैंने ऑलरेडी इस पे वीडियो बनाई हुई है तो आपको मालूम होगा कि ये Font Awesome कैसे लगाते हैं। तो अब हमें सबसे पहले फेसबुक का आइकन चाहिए जैसे, तो उसको कैसे कॉपी करना है वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। तो मैं वापस से अपनी Font Awesome वेबसाइट पे आता हूँ, यहाँ पर गूगल पे सर्च करूँगा Font Awesome, और ये सबसे फर्स्ट वेबसाइट है। ये देखिए यहाँ पर आप देख रहे हैं Font Awesome 4 लिखा हुआ नीचे, और इसके अंदर है आइकन्स। मैं इसी पे क्लिक करता हूँ क्योंकि मेरे को ओल्ड वर्जन के यहाँ पर आइकन्स चाहिए। ये देखिए वेबसाइट ओपन हो चुकी है। अब यहाँ पर ऊपर एक लिंक है जिस पे है आइकन्स नाम का लिंक, मैंने इस पे क्लिक कर दिया और यहाँ पर बहुत सारे आइकन्स आपको दिख जाएंगे। मैं आपको दिखाता हूँ। तो यहाँ पर नीचे करके सोशल आइकन्स भी होंगे।
ये देखिए यहाँ पर आगे ब्रांड आइकन्स, जो भी कंपनीज हैं फेमस उसके सबके आइकन्स हैं यहाँ पे। जैसे देखिए गूगल प्लस का है, तो इसको भी मैं कॉपी कर लेता हूँ। इस पर देखिए क्लास का नाम है गूगल हाइफन प्लस, तो इसको मैं यूज़ कर लेता हूँ। मैं यहाँ पर डुप्लीकेट कर लेता हूँ इस लाइन को, और यहाँ पर बीच वाले में मैं गूगल प्लस का आइकन लगाऊंगा। तो गूगल के लिए सबसे पहले मैं यहाँ लिख रहा हूँ फा हाइफन क्लास का नाम, जिसका नाम है गूगल हाइफन प्लस। ये देखिए तो ये गूगल का आइकन हो गया। अब इसके बाद मेरे को यहाँ पर चाहिए फेसबुक का आइकन, तो वो भी मैं यहाँ से सर्च कर लेता हूँ। मैं ऊपर एक सर्च बार आ रही है वहीं से सर्च कर लेता हूँ। ये देखिए यहाँ पर, यहाँ पर लिख देता हूँ फेसबुक। ये देखिए यहाँ पर तीन आइकन्स आ गए हैं। तो मेरे को फर्स्ट वाला चाहिए, तो उसकी क्लास का नाम है फेसबुक, तो मैं इसी को कॉपी कर रहा हूँ। तो यहाँ मैं लिख देता हूँ फा हाइफन फेसबुक। ये देखिए अब लास्ट में मेरे को चाहिए ट्विटर का आइकन, तो यहाँ पर मैं सर्च कर लेता हूँ ट्विटर। ये देखिए ट्विटर के यहाँ पर दो आइकन्स हैं, मेरे को फर्स्ट वाला लगाना है जैसे, तो उसकी क्लास का नाम है ट्विटर, तो उसके लिए मैं यहाँ पर ले रहा हूँ फा हाइफन ट्विटर। ये देखिए यहाँ पर मैंने तीनों आइकन्स जो हैं वो लगा लिए हैं। मैं आपको एक बार चेक करा देता हूँ। यहाँ पे मैंने फाइल को सेव किया और यहाँ पर आकर ये देख सकते हैं तीनों आइकन्स यहाँ पे शो भी हो रहे हैं। तो मैं इसको इधर कर देता हूँ। तो ये हमारी जो HTML का काम है ये बिल्कुल कंप्लीट हो चुका है। अब इसके बाद मेरे को इसकी स्टाइलिंग करनी है, मतलब कि होवर इफेक्ट बनाना है, shutter overlay effect. तो उसके लिए मैं यहाँ पर ऊपर जाता हूँ और सबसे पहले मैं यहाँ पर स्टाइल में एक यूनिवर्सल सिलेक्टर बना लेता हूँ, मतलब कि स्टार, जिसके अंदर यहाँ पर मैं कॉमन CSS ले रहा हूँ, बॉक्स साइजिंग बॉर्डर बॉक्स। इस CSS की प्रॉपर्टी से हेल्प क्या मिलेगी हमारे को, हम जहाँ पर भी पैडिंग लगाएंगे तो उसकी वजह से कहीं पर भी विड्थ चेंज नहीं होगी, मतलब कि इंक्रीज नहीं होगी। अब इसके बाद मैं सबसे पहले क्या करता हूँ, जो हमने ये मेन डिव बनाया जिसका नाम है बॉक्स, जिसके अंदर सारा कंटेंट है, इसकी स्टाइलिंग कर लेता हूँ। तो यहाँ पर मैं इसका सिलेक्टर बना लेता हूँ डॉट बॉक्स, और सबसे पहले मैं इसको एक विड्थ डिफाइन कर देता हूँ। तो यहाँ पर मैं विड्थ दे रहा हूँ जैसे 350 पिक्सल, ये आप जितनी मर्जी दे सकते हैं, तो मैं अभी इतना ही दे रहा हूँ। अब इसके अंदर मैं कोई अगर बैकग्राउंड कलर वगैरह सेट करना चाहता हूँ वो भी कर सकता हूँ। तो यहाँ पर मैं एक बैकग्राउंड कलर ले लेता हूँ जैसे वाइट, तो उसके लिए हेक्साडेसिमल कोड ले लिया मैंने यहाँ पे FFF। अब उसके बाद जो ये मेन बॉक्स बनेगा इस पर मैं एक बॉक्स शेडो भी लगा लेता हूँ, तो बॉक्स हाइफन शेडो, और जैसे मैं एक्स एक्सिस से कुछ नहीं देना चाहता ज़ीरो, वाई एक्सिस से भी ज़ीरो, और इसकी ब्लरनेस जो है मैं दे रहा हूँ जैसे फाइव पिक्सल, और इसको एक लाइट सा ग्रे कलर दे देता हूँ जैसे B A B A B A. अब जो भी हमारा ये डिव बनने वाला है इसको मैं यहाँ पर ओवरफ्लो हिडन कर देता हूँ। इसका यूज़ अभी आपको बाद में समझ में आएगा।
ये देखिए, और जोन सा भी ये हमारा डिव है इस पर मैं CSS की प्रॉपर्टी लगा लेता हूँ पोजीशन रिलेटिव। ये देखिए, मैंने इसको पोजीशन रिलेटिव इसलिए दिया है ताकि जो इसके अंदर जो मेन कंटेंट आ रहा है इसको मैं जब भी पोजीशन एब्सोल्यूट डिफाइन करूंगा तो ये इस डिव से बाहर नहीं जाएगा, क्योंकि ये सब कंटेंट मेरे को इसके ऊपर लाना है, इसलिए मैं इसको पोजीशन एब्सोल्यूट दूंगा। अब इसके बाद जो ये हमारा मेन डिव है जिसका नाम है बॉक्स, इसको मैं पेज के सेंटर में कर देता हूँ। तो उसके लिए मैं यहाँ पर ले रहा हूँ मार्जिन और टॉप और बॉटम से ले लेता हूँ टेन पिक्सल और लेफ्ट और राइट से ऑटो। ये देखिए, तो ये हमारा बॉक्स की CSS हो गई है। मैं इसको फाइल को सेव करता हूँ। ये देखिए, ये हमारा बॉक्स आ गया है जिसमें आप शेडो भी देख रहे हैं। और जो इमेज है यहाँ पर वो थोड़ी बड़ी है, लगभग वो 500 पिक्सल की है, तो मेरे को उसको बॉक्स के अंदर ही रखना है। तो उसके लिए मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, इसकी भी स्टाइलिंग कर लेता हूँ। तो जैसे बॉक्स के अंदर जो IMG tag आ रहा है उसकी मैंने यहाँ पर सिलेक्टर बना लिया और यहाँ पर इमेज की विड्थ डिफाइन कर देता हूँ हंड्रेड परसेंट, मतलब कि जितनी डिव की विड्थ है उतनी इसकी विड्थ हो जाएगी। और इसकी हाइट को कर देता हूँ ऑटो, इसे पूरी ये रिस्पॉन्सिव बन जाएगी। तो यहाँ पे मैंने फाइल को सेव किया, ये देखिए। अब यहाँ पर होता क्या है, जब भी हम इस तरह इमेज को करते हैं तो उसके नीचे थोड़ा सा गैप आ जाता है, तो उसको हटाने के लिए मैं यहाँ पर क्या करता हूँ, डिस्प्ले ब्लॉक की प्रॉपर्टी लगा देता हूँ। ये देखिए, तो यहाँ पे मैंने फाइल को सेव किया, ये देखिए। अब इसके बाद मेरे को क्या करना है, जो ये मेन कंटेंट आ रहा है जिसके लिए मैंने एक डिव लिया था जिसका नाम है बॉक्स कंटेंट, इसकी स्टाइलिंग करनी है। इसको मैं यहाँ पर पोजीशन एब्सोल्यूट देने वाला हूँ, जिसकी हाइट और विड्थ को मैं हंड्रेड परसेंट सेट कर दूंगा। तो यहाँ पर मैं इसकी भी स्टाइलिंग कर लेता हूँ। तो सबसे पहले मैं सिलेक्टर बनाता हूँ बॉक्स के अंदर जो बॉक्स कंटेंट आ रहा है उसकी मैं यहाँ पे स्टाइलिंग कर रहा हूँ। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर लगा लेता हूँ पोजीशन और इसकी वैल्यू देता हूँ एब्सोल्यूट। ये देखिए, अब जब भी हम पोजीशन एब्सोल्यूट सेट करते हैं तो मैंने ऑलरेडी आपको बताया हुआ है कि इसके साथ में हमारे को दो प्रॉपर्टीज़ और यूज़ करनी होती हैं, या तो टॉप या बॉटम या लेफ्ट या राइट। तो मैं यहाँ पे ले रहा हूँ टॉप और इसकी वैल्यू को सेट कर रहा हूँ ज़ीरो, और इसी के साथ ले रहा हूँ लेफ्ट और उसकी भी वैल्यू दे रहा हूँ ज़ीरो, और इसी के साथ मैं इसको हाइट और विड्थ भी डिफाइन कर देता हूँ। तो मैं ऊपर डाल देता हूँ उसको हंड्रेड परसेंट और इसकी हाइट भी देता हूँ हंड्रेड परसेंट। ये हंड्रेड परसेंट जो हाइट है ये सिर्फ तभी काम करती है अगर हमने यहाँ पर डिव को पोजीशन एब्सोल्युटली हुई है, वरना ये काम नहीं करती है। तो इसकी हाइट और विड्थ उतनी हो जाएगी जितनी इसकी पेरेंट की डिव है, मतलब कि बॉक्स की। तो यहाँ पे मैंने फाइल को सेव किया और ये देखिए जितना भी कंटेंट है वो इस इमेज के ऊपर आ चुका है, आप यहाँ पे देख रहे होंगे। अब यहाँ पे मेरे को क्या करना है, सबसे पहले अपने दो शटर्स बनाने हैं, एक जो बॉटम से आएगा और एक जो अप से आएगा। तो उसके लिए मैं यहाँ पे क्या करूँगा, जो ये मेरा मेन डिव है जिसके अंदर कंटेंट आ रहा है बॉक्स कंटेंट, इसका आफ्टर और बिफोर प्सूडो क्लास बनानी पड़ेगी, जिसकी हेल्प से यहाँ पर मैं दो अलग अलग डिव को क्रिएट करूंगा, मतलब कि एक वर्चुअल डिव होंगे जिनकी मैंने कोई HTML तो नहीं की है, मगर ये CSS की हेल्प से आएंगे। तो उसके लिए देखिए मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, इस पूरे सिलेक्टर को कॉपी कर लेता हूँ और यहाँ पर एक प्यूसूडो क्लास बनाऊंगा बिफोर, ये देखिए, और इसी को डुप्लीकेट कर लेता हूँ। यहाँ पर मैं बनाने वाला हूँ आफ्टर के लिए। अब इसके अंदर जो भी आफ्टर और बिफोर में बनने वाला, मतलब कि हमारा वर्चुअल ऑब्जेक्ट जो बनने वाला है, उसका मैं कंटेंट को एम्प्टी कर देता हूँ। ये देखिए, अब इसकी जो मैं विड्थ स्पेसिफाई करने वाला हूँ, मतलब कि जो दोनों डिव बनेंगे, मतलब कि जो टॉप से आएगा और बॉटम से एनिमेट होके आएगा, उसकी एक विड्थ भी मेरे को देनी है। तो उसकी विड्थ मैं जैसे ले रहा हूँ 95%, मतलब कि जो मेन डिव है बॉक्स उससे थोड़ी सी कम, तो मैंने 5% कम कर दिया। अब इसी के साथ मेरे को क्या करना है, यहाँ पे इसको एक हाइट भी देनी है। तो मैं यहाँ पर हाइट ले रहा हूँ जैसे 47%। ये देखिए, ये 47 का क्या लॉजिक है मैं अभी आपको बताता हूँ। देखिए 47 जो है वो टॉप वाले के लिए बनेगी जो हम बिफोर से लाएंगे, और 47% जो है वो बनेगी आफ्टर के लिए जो हम नीचे से बॉक्स एनिमेट करके लाएंगे। तो उन दोनों की जो टोटल हाइट बन के बन जाएगी वो बन जाएगी 97%। तो यहाँ पर मैंने 3% का नीचे से और ऊपर से गैप भी छोड़ना है, तो इसलिए मैंने उसको कम किया यहाँ पर, जो भी आपको दिखेगा भी। अब इसके बाद में मेरे को यहाँ पर उसका एक बैकग्राउंड कलर लेना है जो भी हमारा एनिमेट होकर डिव आने वाला है। तो यहाँ पर मैं वही कलर ले लेता हूँ जो मैंने ऊपर Yahoo Baba में दिया हुआ पिंक सा कलर। ये देखिए, आप कोई भी कलर ले सकते हैं। तो मैं इसी को कॉपी करके यहाँ पे ले रहा हूँ। ये देखिए, अब इसके बाद मैं इसको पोजीशन एब्सोल्यूट लगा लेता हूँ और यहाँ पर मेरे को इसको वर्टिकली सेंटर रखना है, मतलब कि जो दोनों बॉक्स आ रहे हैं वो वर्टिकली सेंटर में होने चाहिए। तो उसके लिए मैं यहाँ पर लेफ्ट और राइट दोनों को ज़ीरो कर दूंगा। ये देखिए, और यहाँ पर राइट भी दे देता हूँ ज़ीरो। ये देखिए, यहाँ पे मैंने फाइल को सेव किया। ये देखिए, यहाँ पर दोनों बॉक्स हैं वो आपस में चिपके हुए हैं, अभी आपको पता नहीं लग रहा, आपको लग रहा है ये एक ही बॉक्स है, मगर यहाँ पर ये दो बॉक्स हैं जो ऊपर और नीचे से अटैच हो रहे हैं। अब इसके साथ ही मैं यहाँ पर इसको लगा देता हूँ मार्जिन ऑटो, ताकि ये वर्टिकली सेंटर हो जाए। सेंटर अभी बाद में होंगे। और यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, इसको सेव कर देता हूँ। ये देखिए, यहाँ पर आप देख रहे हैं ये जो हमारा ये मेन डिव है ये यहाँ पर हॉरिजॉन्टली सेंटर में आ रहा है। आप देख रहे होंगे जो मेन डिव है बॉक्स उसके हॉरिजॉन्टली सेंटर में आ गया। अब मेरे को इसको वर्टिकली भी सेंटर में करना है, तो वो सब मैं कब करने वाला हूँ, होवर के इफेक्ट पे। तो उसके लिए देखिए मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, अभी मैंने इसको शो किया हुआ, मैं इसको भी हाइड कर दूंगा। तो उससे पहले मैं आपको दिखा देता हूँ। तो सबसे पहले मैं इसी का सिलेक्टर बना लेता हूँ बिफोर के लिए। तो यहाँ पर मैंने इसको कॉपी कर लिया और यहाँ पर इसका मेन सिलेक्टर बना रहा हूँ। अब यहाँ पे मैं क्या करना चाहता हूँ, मैं चाहता हूँ कि जैसे ही पेज ओपन हो तो जो ये बिफोर वाला, मतलब कि ऊपर वाला पिंक कलर का बॉक्स है, ये थोड़ा सा बाहर रहे। तो इसके लिए मैं यहाँ पर इसको टॉप दे देता हूँ माइनस ट्वेंटी परसेंट। ये देखिए, यहाँ पे मैंने फाइल को सेव किया और ये देखिए ये थोड़ा सा बाहर चला गया। बिल्कुल इसी तरीके से मैं नीचे वाले बॉक्स को भी कर देता हूँ। तो यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, इसी को कॉपी कर लेता हूँ और यहाँ पर लिख देता हूँ आफ्टर।
और यहाँ पर टॉप की जगह पे देता हूँ बॉटम। ये देखिए यहाँ पर मैंने फाइल को सेव किया और ये देखिए ये बाहर आ गया ट्वेंटी परसेंट। अब इसके बाद मेरे को क्या करना है, देखिए जैसे मैं चाहता हूँ इस बॉक्स में होवर करूँ तो ये एनिमेट होके ये थोड़ा सा नीचे आ जाए और नीचे वाला जो है वो थोड़ा सा ऊपर चला जाए। तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर इन दोनों का मैं कॉपी कर लेता हूँ क्योंकि यहाँ पर इन दोनों पे मेरे को होवर का इफेक्ट बनाना है। तो यहाँ पर मैं प्यूसोडो क्लास यूज़ करूँगा बॉक्स के लिए होवर, मतलब कि जब भी मैं बॉक्स पे होवर करूँ तो उसके अंदर जो भी बॉक्स का कंटेंट है बिफोर वाला वो टॉप से हो जाए थ्री परसेंट। देखिए स्टार्टिंग में मैंने उसकी हाइट में थ्री परसेंट जो है छोड़ा था, वो यहाँ पर यूज़ होने वाला। और इसी तरह यहाँ पर भी कर देता हूँ बॉटम से थ्री परसेंट, मगर यहाँ पर हमने होवर इफेक्ट नहीं लगाया बॉक्स का, तो उसको भी मैं लगा लेता हूँ। ये देखिए, तो यहाँ पे मैंने फाइल को सेव किया, तो अभी मैं आपको होवर करके दिखाता हूँ। ये देखिए, आप देख रहे हैं ये आपस में अटैच हो रहे हैं होवर करने पे, मगर इसमें स्मूथनेस नहीं है। तो वो मैं कैसे दूंगा, ट्रांजिशन की हेल्प से। तो सबसे पहले मैं ऊपर जाता हूँ और यहाँ पर देता हूँ जो हमारे पास मेन क्लास है होवर की बिफोर और आफ्टर के लिए, यहाँ पर मैं दे रहा हूँ ट्रांजिशन। ट्रांजिशन देने से इसमें थोड़ी सी स्मूथनेस आ जाएगी। तो यहाँ पर मैं जो स्मूथनेस है वो किस वाली प्रॉपर्टी पे लगाना चाहता हूँ, तो यहाँ पर मैं देता हूँ ऑल, और इसी के साथ मेरे को देना पड़ेगा कि इसको एनिमेट को कितनी ड्यूरेशन तक चलाना है। तो यहाँ पर मैं दे रहा हूँ ज़ीरो पॉइंट फाइव एस। ये देखिए यहाँ पर मैंने फाइल को सेव किया, ये देखिए। अब यहाँ पे मेरे को क्या करना है, मैं चाहता हूँ कि स्टार्टिंग में जो ये दोनों डिव हैं ये दिख नहीं रहे होंगे, तो उसके लिए मेरे को यहाँ पे क्या करना है, इसकी जो ओपेसिटी है उसको ज़ीरो कर देना है। ये देखिए यहाँ पे मैंने फाइल को सेव किया, अब यहाँ पे कुछ नहीं दिख रहा। अब मैं चाहता हूँ कि जैसे इनका होवर हो तभी जो इनकी ओपेसिटी है वो थोड़ी सी ऊपर हो जाए। तो यहाँ पर मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ और जहाँ पर ये मैंने दोनों होवर के इफेक्ट बनाए हैं यहीं पर मैं इसको डालूंगा। तो यहाँ पर मैं इसको थोड़ा सा कम करता हूँ, यहाँ पे मैं वन नहीं दे रहा हूँ, यहाँ पे मैं थोड़ी सी ओपेसिटी कम कर रहा हूँ ताकि ये थोड़ा सा ट्रांसपेरेंट हो जाए पिंक वाला बॉक्स। तो उसकी मैं ओपेसिटी दे रहा हूँ ज़ीरो पॉइंट एट। बिल्कुल यही मैं कॉपी करके यहाँ पर भी डाल देता हूँ आफ्टर के लिए। ये देखिए यहाँ पे मैंने फाइल को सेव किया और यहाँ पे ओवर कर रहा हूँ, ये देखिए। तो ये हमारा शटर इफेक्ट तो बन गया। अब इसके बाद मुझे क्या करना है, जो हमने ये मेन कंटेंट लिए जो आपको पीछे दिख रहा है नेम जो वगैरह, इसकी सेटिंग कर लेते हैं। तो सबसे पहले मेरे को इसको पोजीशन एब्सोल्यूट देनी है और इस पिंक वाले बॉक्स के ऊपर लाना है। तो जैसे कि मैंने इसके लिए HTML में यहाँ पर एक अलग से डिव बनाया था जिसका नाम आप देख सकते हैं कंटेंट, जिसके अंदर मेन कंटेंट आ रहा था, ये देखिए यहाँ तक। तो इसके लिए मेरे को इसी की स्टाइलिंग करनी है कंटेंट की। तो यहाँ पर देखिए मैं क्या करता हूँ, सबसे पहले मैं यहाँ पर इसकी स्टाइलिंग बना लेता हूँ कि बॉक्स के अंदर जो भी क्लास आ रही है कंटेंट नाम से उसकी यहाँ पे स्टाइलिंग कर रहा हूँ। तो सबसे पहले मैं इसकी विड्थ स्पेसिफाई कर देता हूँ हंड्रेड परसेंट और इसको एक हाइट भी दे देता हूँ। हाइट मैं परसेंट में भी दे सकता हूँ या पिक्सल में भी। तो यहाँ पर अभी मैं पिक्सल में ले रहा हूँ फोर्टी फाइव पिक्सल। इसी के साथ यहाँ पर मैं इसको पोजीशन एब्सोल्यूट दे देता हूँ।
और जो सा भी ये मेन कंटेंट होगा ये बिल्कुल सेंटर में रखना है मेरे को, टॉप से भी मतलब कि वर्टिकली भी और हॉरिजॉन्टली भी। तो उसके लिए मैं यहाँ पर क्या करता हूँ, टॉप और बॉटम दोनों को ज़ीरो सेट कर देता हूँ। ये एक ट्रिक होती है वर्टिकली सेंटर करने के लिए। और इसी के साथ मैं इसके लिए लेफ्ट और राइट को भी ज़ीरो सेट कर देता हूँ। अब इसके बाद मैं इसमें मार्जिन लगाता हूँ और उसको देता हूँ ऑटो। यहाँ पे मैंने फाइल को सेव किया और ये देखिए ये हमारा कंटेंट यहाँ पे शो होने लग गया, नीचे आ गया ये। तो इसको भी अभी मैं सेट करता हूँ। तो यहाँ पर मैं इसको कर देता हूँ Z index one. Z index one देने से क्या होगा, ये पिंक वाले बॉक्स के ऊपर आ जाएगा। ये देखिए अब ये बॉक्स के ऊपर दिख रहा है ये कंटेंट। अब स्टार्टिंग में मेरे को एक चीज़ और भी करनी है, जो भी ये कंटेंट होगा, जितना भी ये कंटेंट है, इसको मेरे को वर्टिकली रोटेट करना है 90 डिग्री पे। मैं आपको करके दिखाता हूँ। तो यहाँ पे मैं प्रॉपर्टी यूज़ कर रहा हूँ ट्रांसफॉर्म, और इसकी वैल्यू ले रहा हूँ रोटेट 90 डिग्री। ये देखिए यहाँ पे मैंने फाइल को सेव किया, ये देखिए ये यहाँ पर रोटेट हो चुका है, आप देख रहे होंगे। अब सबसे पहले मेरे को क्या करना है, जितने भी ये एल आई आ रहे हैं जिनके आगे डॉट्स लगी हुई हैं, इन सबको एक लाइन में लाना है। अभी मैं थोड़ी देर के लिए ट्रांसफॉर्म को बंद कर देता हूँ। ये देखिए यहाँ पे मैंने फाइल को सेव किया। अब सबसे पहले मैं जो इसके अंदर U L L I tag आ रहे हैं जिस पे मैंने क्लास लगाई थी सोशल, इसकी स्टाइलिंग कर लेता हूँ। तो यहाँ पर मैं ले रहा हूँ बॉक्स के अंदर जोन सी भी जोन सी भी सोशल नाम की क्लास आ रही है, उसका मैंने यहाँ पे सिलेक्टर बना लिया। ये सोशल जो क्लास है बेसिकली लगी हुई यू एल टैग पे। आप ऐसे भी लिख सकते हैं यू एल, या सीधा भी लिख सकते हैं। और यहाँ पर जो भी सोशल क्लास है उसकी मैं यहाँ पर पैडिंग और मार्जिन को ज़ीरो सेट कर देता हूँ। तो यहाँ पर मैं पैडिंग ले रहा हूँ ज़ीरो और यहाँ पे मार्जिन ले लेता हूँ। मार्जिन मेरे को हर साइड से ज़ीरो नहीं सेट करना, नीचे से थोड़ा सा देना है ताकि जोन सा भी पर्सन हो उसके नेम में थोड़ा सा गैप आ जाए। तो मैं टॉप से ज़ीरो सेट कर रहा हूँ, राइट से भी ज़ीरो, बॉटम से दे रहा हूँ जैसे ट्वेंटी पिक्सल, और यहाँ पे लेफ्ट से भी ज़ीरो। और इसी के साथ जो इसके अंदर डॉट्स लगी हैं उसको भी मैं नन करना चाहता हूँ, तो यहाँ पे ले रहा हूँ लिस्ट स्टाइल नन। ये देखिए यहाँ पे मैंने फाइल को सेव किया, ये देखिए इसके आगे डॉट्स तो हट चुकी हैं, जो आइकन्स आ रहे हैं। अब यहाँ पर मेरे को इनको एक लाइन में करना है, तो उसके लिए मैं यहाँ पर इसके एल आई की भी स्टाइलिंग करूँगा। तो इसी सिलेक्टर को कॉपी कर लेता हूँ। तो उसके अंदर जितने भी एल आईज आ रहे हैं उसको मैं करूँगा डिस्प्ले इनलाइन ब्लॉक। ये देखिए, और वो आपस में चिपके मत, इसलिए मैं उसमें मार्जिन राइट दे देता हूँ टेन पिक्सल का। ये देखिए यहाँ पे मैंने फाइल को सेव किया और ये देखिए यहाँ पर तीनों आइकन जो है उनमें थोड़ा गैप भी आ गया और वो इनलाइन ब्लॉक भी हो गए हैं। अब इसी के साथ मैं क्या करता हूँ, जो इसके अंदर एंकर टैग आ रहे हैं उसकी भी स्टाइलिंग कर लेता हूँ।
मतलब कि जो मेन से मेन आइकन है उसको मेरे को सर्कल में दिखाना है। तो इसके लिए मैं इसी सिलेक्टर को कॉपी कर रहा हूँ और यहाँ पर इसमें थोड़ा सा ऐड कर देता हूँ, मतलब कि एल आई के अंदर जितने भी एंकर आ रहे हैं उसकी मेरे को स्टाइलिंग करनी है। तो सबसे पहले मैं इसके कलर ले लेता हूँ ब्लैक, ये हमारे आइकन का कलर हो जाएगा, और इसका बैकग्राउंड कलर सेट कर देता हूँ वाइट। इसके बाद इसको ब्लॉक बना देता हूँ, डिस्प्ले ब्लॉक, ताकि ये डिव की तरह काम करे, इसमें पैडिंग हाइट वगैरह सब प्रॉपर वर्क करे। अब इसके बाद मैं इसको विड्थ दे देता हूँ 35 पिक्सल, इसी को डुप्लीकेट कर लेता हूँ और विड्थ की जगह दे देता हूँ हाइट। और इसी के साथ जो भी आइकन आ रहा है उसको वर्टिकली सेंटर करने के लिए यहाँ पर देता हूँ लाइन हाइट। ये देखिए, तो यहाँ पे मैंने फाइल को सेव किया, ये देखिए यहाँ पर तीन बॉक्स आ चुके हैं, आप देख रहे होंगे। इसको मैं थोड़ा सा बॉर्डर रेडियस दे देता हूँ ताकि ये बिल्कुल सर्कल बन जाए। तो बिल्कुल सर्कल बनाने के लिए हमें इसे वैल्यू देनी होती है 50%, वो मैंने दे दी। और इसी के साथ इसको एक फॉन्ट साइज भी दे देता हूँ थोड़ा सा बड़ा, 18 पिक्सल। तो यहाँ पे मैंने फाइल को सेव किया और ये देखिए ये सर्कल बन चुके हैं, आप देख रहे होंगे। अब यहाँ पे मेरे को एक चीज़ करनी है, जो सा भी हमारा ये मेन डिव है जिसके अंदर आ रहा है कंटेंट सारा, इसके अंदर जितना भी टेक्स्ट है उसको मैं सेंटर कर लेता हूँ। तो यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, इसमें प्रॉपर्टी लगा लेता हूँ टेक्स्ट अलाइन सेंटर। ये देखिए यहाँ पे मैंने फाइल को सेव किया तो देखिए सारा कंटेंट सेंटर हो चुका है। अब मैं जो इसका कलर आ रहा है, जो आप यहाँ पे देख रहे हैं जॉन डो का और इसका, इसको मैं वाइट कर देता हूँ, तभी ये अच्छा लगेगा। तो सबसे पहले मैं आपको दिखा देता हूँ जोन सा भी ये यूज़र का नेम है, इसके लिए हमने क्लास बनाई थी टाइटल और उसकी डेजिग्नेशन के लिए पोस्ट। तो इन दोनों का कलर मेरे को वाइट करना है, तो मैं बना रहा हूँ पोस्ट के अंदर जितना भी टाइटल आ रहा है उसका कलर मेरे को करना है वाइट। ये देखिए बिल्कुल ऐसी मैं पोस्ट के लिए भी बना लेता हूँ। अब जो टाइटल है वो थोड़ा सा बड़ा करना है, मतलब कि जोन सी उसकी मेन नाम है उसको थोड़ा सा बड़ा करना है। तो उसके लिए मैं यहाँ पे प्रॉपर्टी ले रहा हूँ फॉन्ट साइज 22 पिक्सल, और जोन सा भी ये नेम है इसमें थोड़ा सा गैप जो है वो ज़्यादा आ रहा है, तो उसको मैं थोड़ा कम कर लेता हूँ, क्योंकि बाय डिफ़ॉल्ट जितनी भी हेडिंग्स होती हैं उसके अंदर टॉप और बॉटम से एक मार्जिन होता है, तो उसको मैं नीचे वाले को कम कर लेता हूँ मार्जिन बॉटम देके, जैसे मैं ले रहा हूँ 7 पिक्सल। ये देखिए यहाँ पे मैंने फाइल को सेव किया, ये देखिए वाइट हो चुके हैं। अब जहाँ पे जो इसकी डेजिग्नेशन है जिसके लिए हमने क्लास ली है पोस्ट, इसका भी मैं साइज़ कम कर लेता हूँ। तो इसके लिए मैं ले रहा हूँ फॉन्ट साइज़ 14 पिक्सल, और इसी के साथ मैं इसको लगा देता हूँ टेक्स्ट ट्रांसफॉर्म कैपिटलाइज, मतलब कि यूज़र जब भी इसके अंदर कोई भी डेजिग्नेशन अगर डालेगा तो उसका जो लेटर पहला वाला लेटर है, जैसे यहाँ पे डब्ल्यू और डी, ये अपने आप कैपिटल हो जाए।
ये देखिए यही सेम प्रॉपर्टी मैं ऊपर भी ले सकता हूँ नेम के लिए, तो यहाँ पर भी ले लेता हूँ। ये देखिए अभी तो मैंने खुद से ही यहाँ पर कैपिटल लेटर में लिखा है, देख सकते हैं हम, जॉन में जे कैपिटल है और डी कैपिटल है। अगर यूज़र ये देना भूल जाए तब ये ऑटोमेटिकली कैपिटल लेटर में कन्वर्ट हो जाएंगे। तो यहाँ पे मैंने फाइल को सेव किया और ये हमारा काम कंप्लीट हो चुका है। अब मैं इसको रोटेट करता हूँ, जो मैंने ऊपर कमेंट किया था एक प्रॉपर्टी को, ये देखिए अनकमेंट हो चुकी है। यहाँ पे मैंने फाइल को सेव किया, ये देखिए। अब मैं चाहता हूँ क्या ये फर्स्ट टाइम दिख ही ना रही हो, तो उसके लिए मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, इसको ओपेसिटी देता हूँ ज़ीरो। ये ज़ीरो हो गया, मैंने फाइल को सेव किया। अब ये देखिए दिखनी बंद होगी। अब मैं चाहता हूँ जैसे मैं इस पर होवर करूँ तब ये दिखे, तो उसके लिए मैं क्या करता हूँ, इसका सिलेक्टर बना लेता हूँ। इसमें मैं सूडो क्लास लगाऊंगा होवर। ये देखिए यहाँ पर मैं बॉक्स की सूडो क्लास बना रहा हूँ होवर। जैसे ही बॉक्स पे होवर होगा तो उसके अंदर जो भी कंटेंट आ रहा है उसकी ओपेसिटी हो जाएगी वन। ये देखिए यहाँ पे मैंने फाइल को सेव किया और ये देखिए यहाँ पर दिखने लग गया। मगर अब मैं इसको जो रोटेट मैंने यहाँ किया था 90 डिग्री, उसको मैं इसको सीधा कर देता हूँ। तो देखिए यहाँ पर मैं होवर पे उसको कर रहा हूँ ज़ीरो। तो यहाँ पे मैंने फाइल को सेव किया और ये देखिए तो अभी ये बिल्कुल झटके से हो रहा है, आप देख रहे हैं। तो यहाँ पर मैं थोड़ी सी ट्रांजिशन ऐड कर देता हूँ और ट्रांजिशन मेरे को किस प्रॉपर्टी पे लगानी है, बेसिकली लगानी है ट्रांसफॉर्म पे और ओपेसिटी पे। तो यहाँ पर मैं ले रहा हूँ ऑल और यहाँ पे ड्यूरेशन सेट कर देता हूँ ज़ीरो पॉइंट फाइव एस। ये देखिए यहाँ पे मैंने फाइल को सेव किया, ये देखिए। अब यहाँ पर जो ये मैंने तीनों आइकन्स लिए हैं, इसका भी मैं होवर इफेक्ट बना सकता हूँ, जिसमें इसका बैकग्राउंड कलर या टेक्स्ट का कलर चेंज कर सकता हूँ, वो भी मैं कर लेता हूँ। तो देखिए ये बेसिकली मेरे एंकर टैग है जो सोशल के अंदर आ रहा है, इसी की मेरे को यहाँ पे स्टाइलिंग करनी है। तो यहाँ पर मैं इसका एक सिलेक्टर बना लूँगा, जिसके अंदर मैं यहाँ पे कहूँगा कि जब भी मैं बॉक्स पे होवर करूँ तो उसके सोशल के अंदर जो एंकर टैग आ रहा है यहाँ पर मेरे को उसका कलर सेट करना है और कलर कौन सा देना है, जो सा मैंने ऊपर बॉक्स पे दिया है। तो मैं ऊपर से ही कॉपी कर लेता हूँ। ये देखिए यही कलर है। ये देखिए यहाँ पे मैंने फाइल को सेव किया और ये पहले ही आ रहा है, मेरे को इसको होवर बनाना था तो ये बेसिकली मैंने बॉक्स पे कर दिया होवर। इसको मेरे को यहाँ नहीं लगाना, मेरे को इसको एंकर टैग पे लगाना था कि जब भी मैं एंकर पे होवर करूँ। तो यहाँ पे मैंने फाइल को सेव किया, ये देखिए फर्स्ट टाइम ये ब्लैक नज़र आ रहे हैं आपको, और जैसे मैं इस पर होवर करूँगा तो ये पिंक शेड में हो गए।
तो ये बॉक्स हमारा कंप्लीट हो चुका है। इसमें एक गड़बड़ भी है, आप देख सकते हैं जो पिंक बॉक्स है जब मैं अनहोवर कर रहा हूँ तो ये डिव से बाहर जा रहा है, मतलब कि बॉक्स से बाहर, ये देखिए। तो इसके लिए मैंने एक्चुअल में लगाया तो था ओवरफ्लो, मैं उसको चेक कर लेता हूँ। सबसे ऊपर जहाँ मैंने बॉक्स नाम की क्लास बनाई है, यहाँ पर ये मैंने लिख दिया ओवरले, इसको करना था ओवरफ्लो। ये देखिए, मतलब कि जो भी चीज़ इससे बाहर जाए वो हिडन हो जाए। तो यहाँ पे मैंने फाइल को सेव किया और ये देखिए अब ये प्रॉपर बन चुका है। तो इसमें बेसिकली दो एनिमेशंस हो रही हैं, एक है जो हमारे पास ओवरले बन रहा है पिंक कलर का वो है, और उसी के साथ जो ये रोटेट हो रहा है। हमने जो यहाँ पर ये आइकन्स लिए हैं ये भी झटके से कलर चेंज कर रहे हैं, तो यहाँ पर भी मैं ट्रांजिशन ऐड कर सकता हूँ। मैं आपको दिखाता हूँ कैसे। ये देखिए एंकर पे मैं यहाँ पर ट्रांजिशन लगा देता हूँ, यहाँ पे देता हूँ जैसे ऑल और ज़ीरो पॉइंट फाइव एस। इसको फाइव एस देने की ज़रूरत नहीं है, वैसे टू भी दे सकते हैं। मैंने यहाँ पे फाइल को सेव किया और ये देखिए अब इसमें स्मूथनेस आ चुकी है, झटके से कलर चेंज नहीं हो रहा। तो इतना देने की ज़रूरत नहीं है, इसको कम कर देता हूँ, जैसे कर दिया ज़ीरो पॉइंट थ्री, थोड़ा सा फास्ट होएगा। ये देखिए, तो ये था हमारा shutter overlay effect जो हमने इस वीडियो में देखा है। और इसमें जो आइकन्स आ रहे हैं उसके लिए मैंने यहाँ पर Font Awesome आइकन्स यूज़ किए हैं। आप कोई और आइकन्स भी लगाना चाहें वो भी लगा सकते हैं। तो इस पर मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बनाई हुई है जो आपको ऊपर आई बटन पे लिंक मिल जाएगा। होप सो आपको ये हमारा वीडियो ट्यूटोरियल अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो वीडियो को प्लीज़ लाइक करना मत भूलिए। अगर आप ऐसे ही रेगुलर अपडेट चाहते हैं तो हमारे चैनल Yahoo Baba को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। Thank you.